मैडम, इन्हें अंदर करके हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा, पर क्या करें, कानून से बंधे हुए हैं।
हेलो।
हेलो, मालिक बोल रहा हूँ भाई।
क्या हुआ?
अरे भाई, वो हरामखोर माधव की मदद करने आया था दस आदमियों को लेकर।
क्या बॉलीवुड में majhdhaar जैसी दूसरी फिल्म आई है? क्या majhdhaar 2 में भी मेन हीरो मर जाएगा? majhdhaar जैसी फिल्मों की अगर हम बात करें तो ये कहना गलत नहीं होगा कि बॉलीवुड में इस तरह की बहुत सारी फिल्में अब तक आ चुकी हैं जिसने Love triangle और दोस्ती को एक मेन मुद्दा बनाया था। वहीं इस तरह की फिल्मों की अगर हम बात करें तो सबसे पहले करण जौहर की film student of the year ही हमारे दिमाग में आती है, जिसमें सिद्धार्थ मल्होत्रा और वरुण धवन अच्छे दोस्त होते हैं, जो सेम ही लड़की यानी कि आलिया भट्ट को अपना लव इंटरेस्ट बनाते हैं, जिस वजह से दोनों दोस्तों के बीच की दोस्ती में बहुत उतार चढ़ाव आते हैं। तो ऐसा नहीं है कि बॉलीवुड ने इस तरह की फिल्मों को बनाना छोड़ दिया है या फिर majhdhaar से पहले ऐसी फिल्में कभी आई ही नहीं थी। जहां फिल्मों का प्लॉट ऑलमोस्ट सेम रहा है, वहीं फिल्म की कास्ट, लोकेशंस जैसी चीजें एक फिल्म को दूसरे फिल्म से अलग बनाती है। लेकिन ये बात भी सच है कि Love triangle बॉलीवुड का फेवरेट कॉन्सेप्ट है। इसमें मेकर्स बड़े से बड़े एक्टर्स को एक दूसरे के सामने रखते हैं ताकि फिल्म इंटरेस्टिंग बने। वहीं लोग भी इस बात को लेकर के एक्साइटेड हो जाते हैं कि आखिर इस फिल्म में कौन सा किरदार जीतेगा। पर ओवरऑल ऐसी कहानियां फिल्म को हिट बनाती हैं। वहीं जब भी majhdhaar के हीरो की बात करते हैं तो हमें याद आता है कि किस तरह से फिल्म में गोपाल का किरदार निभा रहे salman khan को फिल्म की कहानी की अंत में मार दिया जाता है। वहीं मनीषा कोइराला के किरदार राधा भी एंड में मर जाती है, जो इस फिल्म की कहानी की सबसे शॉकिंग स्टेज होती है। अब इस कहानी के बाद जब हम सीधा सीक्वल की बात करते हैं तो हम सभी के मन में यही सवाल उठता है कि क्या इस बार भी हीरो को मार दिया जाएगा? सच कहें तो आजकल की फिल्में फ्रेंचाइजी को आगे बढ़ाने पे विश्वास करती है, ना कि फिल्म के हीरो को मारकर कहानी एंड करने में। इसी वजह से सीक्वल के प्लॉट को मेकर्स एक नए अंदाज में लाने की कोशिश करेंगे। आपको तो पता ही होगा कि जब दस साल या उससे पुरानी फिल्मों का या गानों का रीमेक बनाया जाता है तो उसे आज के ज़माने के अकॉर्डिंग बनाया जाता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस कनेक्ट हो पाए।
उसी बीच हम मेकर से ये बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि वो अचानक से ही फिल्म के हीरो को मार देंगे। हाँ, ये बात सच है कि फिल्म का कॉन्सेप्ट majhdhaar है, जिस वजह से हम कहानी को बीच में खत्म होते जरूर पाएंगे। पर आजकल के मेकर्स के पास अपनी फिल्मों की फ्रेंचाइजी को आगे बढ़ाने के लिए एजेंडा, आइडियाज मौजूद होते हैं। अगर सीक्वल की कहानी बीच में ही छूटती है तो उसे दोबारा से एक नई कहानी में ढालने की ताकत आज के जमाने के फिल्म मेकर्स के पास है। वैसे दोस्तों, क्या आपने कभी भी इस बात पे गौर किया है कि तब क्या होगा जब majhdhaar के सीक्वल का जेनरे अपने प्रीक्वल से बिल्कुल ही अलग साबित होगा? यानी कि एक रोमांस जेनरे की फिल्म का तब क्या होगा जब वो एक्शन और क्राइम जेनरे की फिल्म बन जाएगी। majhdhaar शब्द पे अगर हम गौर करें तो उस शब्द का मतलब होता है बिना किसी कंक्लूजन पे पहुंचे, बीच में ही फंस जाना। तो इस मीनिंग में ये तो जरूरी नहीं है कि सिर्फ रोमांस जेनरे ही हो, उसमें अगर एक एक्शन और क्राइम ड्रामा को भी देखने को मिले तो कहानी कमाल की लगेगी। एक तरह से आपको एक ऐसी फिल्म देखने को मिलेगी जिसमें क्राइम बेस्ड फिल्म का कभी कोई सस्पेक्ट नहीं मिलता है और केस बीच majhdhaar फंस जाती है। ऐसी कहानी लोगों को थोड़ा डिस्टर्ब करेगी और कहानी को सॉल्व करने के लिए दर्शकों को फोर्स भी करेगी। देखना यही होगा कि आखिर किस तरह का जनरे अडेप्ट करती है majhdhaar 2, क्योंकि अगर हम सेम प्लॉट पे ही टिके रहते हैं तो मेकर्स को वैसे बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, पर उनके हाथ में मौका है कि कहानी के जनरे को बदलकर एक नया रूप देने का, तो मेकर्स को इसे ज़रूर ही फॉलो करना चाहिए। तो दोस्तों, आपको हमारा ये आज का वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। साथ ही दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे ज़रूर से ज़रूर लाइक कर दें और हाँ, हमारे वीडियो को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। साथ ही दोस्तों, हमारे चैनल BOLLYGRAD Studioz को सब्सक्राइब करना ना भूलें।